मार पास कोच्छन कहा दे रखा which of the following has the maximum number of unpaid electrons maximum number of electron पूछा है तम बारे बाइन से देखा मेंगनी पहले में के में दे रखा इसका अटोमिक नमबर कितना होता है 25 अगर मैं इसका configuration निकाल तो कितना आरगन 18 4s2 और 3d 5 भी इसका 18 होता है 182 20 और 5 25 हो गया इसका करना और यह हम लास्ट अब सब चले थे 3D से चेक कर लेते हमारा तो यह हमारा क्या है 3d 123455 फाइव लेक्ट्रोन है 12345 थमारे इसके अन्पेर्ड एलेक्ट्रोन कितना उगे अन्पेरड एलेक्ट्रोन कितना होगे फाइव लेक्ट्रोन होगे अन्पियर्ड ठीक है अन्पियर्ड पांच है इसमें अब हम चेक करते हैं सेकंड में हमें क्या दरेखा टाइटेनियम इसका कितना अटोमेक नंबर होता है 22 इसका कॉन्फिरिगेशन भी निकाल लेते हैं 18 4S 3D 18 और 2 और ये 17…2..20 18..2..4 कितना हो.. 22 हो गया अब इसका क्या 5 3D इस से भी चैक कर लेते हैं 203..In2..eszके प्यूंभी ऐब हम निकाल कतना होगे step 04 के अब उपज्चिं के चैक करते हैं हमारा क्या तद रखा है VEN इडियम इसका कितना होता है 23, इसका भी प्लुप्फिगेशन के तना आर्गन 184S3D कि यह कितना हो गया 2 और यह 23 हो गया ठीक है इसका भी 3D3 से हम चेक कर लेते हैं तो हमारा यहां से एक वन 2 345 ठीक है 3D हो गया यह तो इसका कितने 3 थ्री एलेक्ट्रोन है 3D के 1 2 3 इसके अन पेड कितने हो गये 3 एक्ट्रॉन ठीक है और डी की चेक करूं डी कीज़रे रहें कितना होते हैं 13 नंबर 13 होते है 3 पी में कितने allow कितना होते हैं D yoo 3-1 इसमिंगी transform 13 हो गया configuration हो गया है स्काम लास्ट वाले से च्क करेंगे तो 3P में 3P में कितने और बीटर से तीन 1 2 3 इस में कितने है वन ये लेक्ट्रोन तो इसका अन्पेर्ड लेक्ट्रोन कितना एक वन एक्ट्रोन पीर्ड है हमें पूछा क्या है कोश्यन में विच आप दिफ लोईंग मै का सबसे ज्यादा है तुमारा आंसर कौन सा हो गया हमारा आंसर हो गया यह आंसर कि इससे असान सॉलुशन और कहीं नहीं